दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको open camera का setting बताने वाला हूं तो अगर आप YouTube के लिए या फिर Instagram के लिए या फिर किसी भी social media platform के लिए video create करते हैं अगर आप open camera application को use करते हैं तो इसमें मैं आपको 3 setting बताऊंगा पहला setting बताऊंगा कि वीडियो का आपको frame rate क्या रखना है वीडियो का आपको क्या resolution set करना है साथ ही दोस्तों इसमें आपको बताऊंगा कि अगर आप external mic यूज करते हैं जैसे कि मैं यूज करता हूं बोया का M1 इस mic को आप कैसे external set करेंगे ताकि आपका जो वैस होगा उसका clear से आपका पूरा आवाज आएगा साथ ही दोस्तों मै आपको बताऊंगा कि कैसे आप brightness को कम या जादा कर सकते हैं आप अपने light के अनुसार क्या से आप manage कर सकते हैं कैमरा को इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाली है तो इस वीडियो को आप last तक जरू देखेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं हमेशा की तरह आप से रिक्वेश्ट करना चाहता हूं चानल पर पहली बार आया है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करके बैल नॉटिपीकेशन को जरूर प्रेस इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आप इस अप्लिकेशन को अभी तक इंस्टॉल नहीं किये हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिशन में जा सकते हैं वहाँ पर भी इसका डारेक्ट लिंक दे करके रखा हूं तो दोस्तों सिंपल दोस्तों सबसे पहले आपको जब भी अपना म माइक यूज़ करते हैं तो आप यहां पर सेटिंग कर सकते हैं इसमें यही खास बात है कि आप अपन कैमरा में एक एक्स्टरनल माइक को सेट कर सकते हैं जिसमें आपका वहाइस पहुत ही ज़्यादा किलियर आने वाला है इसके लिए सिंपल आपको क्या करना है यहां पर आप देख सकते हैं गियर का बटन है इस पर आपको क्लिक करना होगा उसके बाद दोस्तों आपको नीची आना होगा आप देख सकते हैं वीडियो सेटिंग्स का उप्शन है इस वीडियो सेटिंग्स पर आपको क्लिक करना होगा फिर आपको थोड़ा सा नीची आना होगा एक option आएगा audio source audio source पर आपको क्लिक करना होगा यहां पर देख सकते हैं बहुत सारा option है audio source में आपको second वाला option जो है यहां पर देख सकते हैं इंडिक कर दीजेगा उसके बाद आपको फाइनली यह external mic support करने लगेगा अब हम बात करते हैं कि वीडियो का आपको कैसे कैसे setting करना है से पहले दोस्तों हम वीडियो का जो pixel होता है उसे हम set करेंगे इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पे two three dot है इस पर हम क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर आपका यहां पर घठते जाएगा और आप देख सकते हैं यहां पर दोस्तों फोकस कब दिया हुआ ऐसे आप अनुसार आप इसमें कम यह ज्यादा कर सकते हैं यानि अगजस्ट कर सकते हैं लाइट को सही से इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं का उप्षान ने लो करका इसको आप क्लिक करके आप इसे लॉक फोकस को लॉक कर सकते हैं इसे क्लिक करके आप focus को lock करके रख सकते हैं इसमें क्या benefit होगा कि जब भी आप इसे lock करते हैं तो जो भी आपका वीडियो capture होगा उसमें आपका focus lock रहेगा इस परकार से आप इसे lock करके रख सकते हैं तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको पता चल गया है कि open camera application को आप कैसे setting करेंगे अगर आप एक external mic use करते हैं या फिर वीडियो का frame rate आपको क्या रखना है सारी information आपको पता चल गया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक like करिए दोस्तों के साथ share करिए ताकि इसके बारे में उन्हें भी पता चले करेंगे